आज जो पट्याला में हुआ, इस सब की जानकरी पंजाब पुलीस को, पंजाब की सरकार को, परशासन को थी बकैदा तीन दिन से ये इशू बना हुआ था और बार बार लोग पुलीस को कह रहे थे पुलीस द्वारा ये अश्वासन दिये गए थे, परशासन द्वारा ऐसा कुछ नहीं होगा लेकिन जान बूच कर इसको होने दिया गया, ऐसा महौल क्रेट होने दिया गया क्योंकि ये जो आज सरकार है आमादमी पार्टी के, ये अर्बन नेक्सलाइट लोग हैं ये लोगों को बाट कर धर्म के नाम पर बाट कर ये राजसता को हसल करने के लिए माननी जाने वाले पार्टी हैं अब ये और आगे राजसता हसल करें, देश में जाएं इसके लिए पंजाब का नुकसान करेंगे आपसी लोगों को लड़ाएंगे, धर्म के लोगों को बिढ़ाएंगे आपस के अंदर, मैं पंजाब के लोगों को कहना चाहता हूँ, आपको आपको सहीयम रखने की जुरूरत है, और आपको यह याद रखना चाहिए कि बगवंतमान जी ने अर्विंद के एजरिवाल ने आपको लड़ाएंगे, बिढ़ाएंगे, ताकि यह सत्ता के देश की सत्ता के उपर काबच करने का सपना लेकर आए हैं पंजाब का नुकसान करकर, आज जो पट्याला में हुआ, इस सब की जानकरी पंजाब पुलीस को, पंजाब की सरकार को, परशासन को थी, बकैदा ती पुझ कर इसको होने दिया गया, ऐसा महाल क्रेट होने दिया गया, क्योंकि यह जो आज सरकार है, आमादमी पार्टी के यह अर्बन नेक्सलाइट लोग हैं, यह लोगों को बाट कर, धर्म के नाम पर बाट कर, यह राज सत्ता को हसल करने के लिए माननी जाने वाले और आपको यह जाद रखना चाहिए कि भगवंतमान जी ने अर्विंद के जरिवाल ने ऐसा क्यों होने दिया, क्योंकि सरकार भगवंतमान नहीं चला रहे, सरकार अर्विंद के जरिवाल चला रहे हैं दिल्ली से, और अर्विंद के जरिवाल चाहते थे कि पंजाब में ऐ सान कारकर